Hello guys, welcome to verified reaction YouTube channel. मैं हूं सबा इस्माइल और मेरे साथ ही हैं
नवीद बलोच। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम जिस वीडियो पे जिस सिटी को आपके साथ एक्सप्लोर करने वाले हैं वो है संगम सिटी। जी हाँ, संगम सिटी किसको कहते हैं और एक बेहतरीन वीडियो के साथ हाजिर हैं। सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मजीद डिस्कस होगी।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब बढ़िया होगा। क्या आप जानते हैं कि भारत के किस शहर को संगम नगरी कहा जाता है? इस शहर की गिनती सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के सबसे पुराने शहरों में होते हैं।
संगम नगरी।
ये वो शहर है जिसको सिर्फ एक दिन के लिए भारत की राजधानी बनाया गया था। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में ये जगह एक मुख्य केंद्र रहा। इसे प्रधानमंत्रियों की नगरी भी कहा जाता है क्योंकि अब तक भारत के पंद्रह में से सात प्रधानमंत्री यहीं से हुए हैं।
गुड।
यहाँ के अमरूद देश भर में खूब खाए जाते हैं। हर बारह साल में यहाँ पर कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है जिसमें देश विदेश से करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु आते हैं और Triveni Sangam में डुबकी लगाकर खुद को धन्य महसूस करते हैं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं Uttar Pradesh की पवित्र नगरी Prayagraj की, जो Uttar Pradesh राज्य का एक शानदार शहर है।
Prayagraj.
तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज के वीडियो। वर्तमान समय में Prayagraj शहर की कुल आबादी चौदह लाख पचास हजार के आसपास है। एक शहर होने के साथ साथ Prayagraj एक जिला भी है और पूरे जिले की आबादी सड़सठ लाख के आसपास है। Prayagraj Uttar Pradesh का ही नहीं बल्कि पूरे भारत के सबसे तेजी से विकसित होने वाले शहरों में से एक है। धर्म की बात की जाए तो यहाँ पर छिहत्तर प्रतिशत लोग हिंदू समुदाय के हैं, तो वहीं पर करीब बाईस प्रतिशत लोग इस्लाम धर्म को मानते हैं। इसके अलावा दो प्रतिशत आबादी में सिख, जैन, बौद्ध और ईसाई धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं। दोस्तों, ये शहर न सिर्फ धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से बेहद खास है बल्कि इसका अपने आप में ऐतिहासिक और राजनीतिक महत्व भी है। Prayagraj का इतिहास सृष्टि के निर्माण जितना पुराना माना जाता है। कहा जाता है कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि के निर्माण के बाद Prayagraj में आकर एक यज्ञ किया था। पहले इस जगह को प्रयाग के नाम से जाना जाता था। इसमें प्र का अर्थ है प्रथम और याग का अर्थ यज्ञ है। इस ऐतिहासिक शहर का कई वेदों, पुराणों और धार्मिक ग्रंथों में उल्लेख मिलता है। दोस्तों, Prayagraj को आज भी बहुत से लोग इलाहाबाद के नाम से जानते हैं, लेकिन सदियों तक इसे प्रयाग के नाम से ही जाना जाता था। फिर सन पंद्रह सौ सत्तर के आसपास मुगल बादशाह अकबर जब इस स्थान से गुजर रहे थे तो उन्हें यह शहर बहुत पसंद आया और प्रयाग का नाम बदलकर उन्होंने इलाहाबाद कर दिया। इलाहाबाद का मतलब होता है अल्लाह का शहर, लेकिन बाद में ये इलाहाबाद के नाम से फेमस हो गया। सोलह अक्टूबर साल उन्नीस सौ अठारह को Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इलाहाबाद का नाम बदलकर Prayagraj कर दिया था। लंबे समय से इस शहर के लोग अकबर द्वारा रखे शहर का नाम बदलने की मांग कर रहे थे। आज भले ही शहर का आधिकारिक नाम Prayagraj हो गया है, लेकिन आम लोग इसे इलाहाबाद के नाम से ही बुलाना पसंद करते हैं। ये नगर सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भी एक प्रमुख केंद्र रहा है। सन अठारह सौ एक में ब्रिटिशर्स ने Prayagraj को अपने कब्जे में ले लिया था। सन उन्नीस सौ बीस में महात्मा गांधी ने अहिंसा आंदोलन की शुरुआत Prayagraj से ही की थी।
एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को ब्रिटिश सरकार ने Prayagraj में एक शाही दरबार का आयोजन किया था। तब इस शहर को एक दिन भारत की राजधानी बनने का गौरव मिला था। बहुत से लोगों का कहना है कि अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना Prayagraj में ही हुए थे, लेकिन असल में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना बॉम्बे में हुए थे। अठारह सौ अट्ठासी में कांग्रेस का चौथा अधिवेशन Prayagraj में ही हुआ था। इसके बाद अठारह सौ बयानवे में और उन्नीस सौ दस में भी यहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन आयोजित किए गए। इसके अलावा भी ये शहर कई ऐतिहासिक घटनाओं का गवाह रह चुका है। चंद्रशेखर आजाद ने इसी शहर के ही अल्फ्रेड पार्क में खुद को गोली मार ले थे, क्योंकि उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी कि वो जीते जी कभी अंग्रेजों के हाथ नहीं आएंगे। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का घर भी इसी शहर में है। यहाँ के Anand Bhavan में स्वाधीनता संग्राम की रणनीति तय की गई और अन्य कई खुफिया मुलाकातें यहाँ होती रहते थे। सबसे अच्छी बात यह है कि आज की पीढ़ी को पूर्व पुरुषों द्वारा की गई आजादी के आंदोलन के बारे में जानकारी देने के लिए Anand Bhavan को एक टूरिस्ट प्लेस के तौर पर विकसित किया गया है, जहां आजादी के पहले की कई चीजें आप देख सकते हैं। Prayagraj को city of prime ministers भी कहा जाता है। जी हाँ, भारत के पंद्रह में से सात प्रधानमंत्री इसी शहर ने दिए हैं। जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, गुलजारी लाल नंदा, विश्वनाथ प्रताप सिंह और चंद्रशेखर का संबंध इसी शहर से है। साथ ही कई महान हस्तियां Prayagraj से ताल्लुक रखती हैं, जिनमें हरिवंश राय बच्चन, अमिताभ बच्चन, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ध्यानचंद और मुरली मनोहर जोशी जैसे नाम शामिल हैं। इस शहर का नाम सुनते ही सबसे पहले कुंभ मेले की तस्वीर दिमाग में आती है। बारह साल में एक बार महाकुंभ और छह साल में एक बार अर्धकुंभ का आयोजन Prayagraj में होता है। इस दौरान देश विदेश से करोड़ों की संख्या में श्रद्धालु यहाँ आते हैं और Triveni Sangam में पवित्र स्नान करते हैं। Triveni Sangam में गंगा, Yamuna और Saraswati एक साथ मिलती हैं, लेकिन अगर आप यहाँ आकर देखेंगे तो पाएंगे कि सिर्फ Yamuna और गंगा नदी ही नजर आ रही है। कहा जाता है कि Saraswati नदी यहाँ अदृश्य रूप से इस संगम में मिलती है। प्राचीन समय में Saraswati नदी यहाँ बहती थी, लेकिन समय के साथ नदी सूख गई है। कहा जाता है कि जमीन के नीचे आज भी Saraswati नदी का पानी इस संगम में मिलता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार Triveni Sangam में स्नान करने से सभी प्रकार के कष्टों और पापों से छुटकारा मिलता है। पौराणिक काल में ये नगरी महर्षि भारद्वाज और मुनि दुर्वासा जैसे महामुनियों की ज्ञान स्थली भी रही है। दोस्तों, Prayagraj में सबसे ज्यादा अवधी भाषा का प्रयोग किया जाता है। ये दरअसल हिंदी भाषा का ही एक वर्जन है, लेकिन इसमें थोड़े खड़े शब्दों का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा उर्दू भाषा का इस्तेमाल भी यहाँ पर किया जाता है। Prayagraj सिर्फ ऐतिहासिक मायनों में ही खास नहीं है, ये शहर Uttar Pradesh के एजुकेशन हब के तौर पर भी अपनी पहचान बना रहा है। यहाँ का लिटरेसी रेट करीब पचहत्तर प्रतिशत है और ये Uttar Pradesh का सबसे अधिक साक्षरता दर वाला जिला भी है। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी यहाँ की सबसे पहली यूनिवर्सिटी है और एक समय पर इसे ऑक्सफोर्ड ऑफ नॉर्थ इंडिया कहा जाता था। इसके अलावा Nehru Gram Bharati university, Indian Institute of Information Technology और बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी आदि प्रमुख हैं। साथ ही आई की कोचिंग का भी एक प्रमुख अड्डा ये शहर बन गया है। हर साल हजारों की संख्या में युवा आईएएस बनने का सपना लेकर इलाहाबाद आते हैं। Prayagraj शहर अपने लाल अमरूद के कारण भी प्रसिद्ध है। यहाँ के मीठे अमरूद की बात ही अलग है। अगर आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं और अमरूद बेचने वाले नजर आए तो समझ जाइए कि आप Prayagraj के आसपास ही हैं। Prayagraj को aquarium city, Sangam city, tent city और Uttar Pradesh की न्यायिक राजधानी के तौर पर भी जाना जाता है। यहीं पर Uttar Pradesh हाई कोर्ट का मुख्यालय मौजूद है, जिसकी स्थापना सन अठारह सौ अड़सठ में की गई थी। इलाहाबाद की खूबसूरती बॉलीवुड की कई फिल्मों में भी दिखाई जा चुकी है, जिनमें ओमकारा, शादी में जरूर आना जैसी फिल्में शामिल हैं। Prayagraj की जरदोरी एम्ब्रॉयडरी का काम भी काफी फेमस है। वहीं अगर बात करें यहाँ के खाने की तो आपको ढेरों स्ट्रीट फूड के ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप यहाँ का समोसा खाए बिना मत जाइएगा। यहाँ पर शाम के नाश्ते के समय लोग समोसा खाना सबसे ज्यादा पसंद करते हैं। इसके अलावा गुड़ की जलेबी, नमकीन खाजा, रामदाना लड्डू, आलू पापड़, छोले कुलचे, पाव भाजी और साथ ही कई तरह की लाजवाब मिठाइयों का स्वाद आप Prayagraj में ले सकते हैं। दोस्तों, Prayagraj में आज भी वैदिक संस्कृति को जीवित बनाए रखने के प्रयास किए जा रहे हैं। यहाँ पर एक गुरुकुल चलाया जा रहा है। ये शिक्षा का एक केंद्र है जहाँ पर विद्यार्थियों को लौकिक शिक्षा के साथ साथ वेदों और पुराणों का भी ज्ञान दिया जाता है। Prayagraj में घूमने के लिए भी ढेर सारी जगहें मौजूद हैं। चलिए अब हम आपको उन जगहों के बारे में बताते हैं जहां आप घूमने के लिए जा सकते हैं। Triveni Sangam के बारे में हम video में पहले ही बात कर चुके हैं। इसके बाद आता है नैनी ब्रिज, जिसे Yamuna ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है। ये ब्रिज नैनी और Prayagraj को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। शाम होते ही सैलानियों के साथ साथ लोकल लोगों की भीड़ यहाँ पे लगनी शुरू हो जाती है। ये पुल तो एक फेमस सेल्फी पॉइंट बन गया है। अल्फ्रेड पार्क भी आप एक बार जरूर विजिट करें। अब इसे चंद्रशेखर आजाद गार्डन के नाम से जाना जाता है। इसी गार्डन में एक म्यूजियम भी बना हुआ है जिसका नाम इलाहाबाद म्यूजियम है। इस म्यूजियम में बमतुल बुखारा नाम की वो बंदूक भी रखी हुई है जिससे चंद्रशेखर आजाद ने खुद को गोली मारी थी। इसके अलावा भी आजादी के आंदोलन से जुड़ी कई चीजों को इस म्यूजियम में संग्रहित करके रखा गया है। इसके अलावा Anand Bhavan भी आप एक बार जरूर विजिट करें। Anand Bhavan इलाहाबाद में एक ऐतिहासिक म्यूजियम है जो नेहरू परिवार से संबंधित है। इस भवन का निर्माण 1930 के दशक में नेहरू परिवार के निवास के रूप में काम करने के लिए मोतीलाल नेहरू द्वारा किया गया था। बाद में इस मूल हवेली स्वराज भवन को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थानीय मुख्यालय में बदल दिया गया था। दोस्तों, Prayagraj अपने मंदिरों के कारण सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। यहाँ अलोपी बाग पर अलोपी देवी टेम्पल है और इस मंदिर की खास बात यह है कि यहाँ पर बिना मूर्ति के पूजा की जाती है। ये मंदिर माँ सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। किंवदंती के अनुसार यहाँ पर माँ सती के दाहिने हाथ का पंजा गिरा था और एक कुंड में गिरकर वो गायब हो गया था। इसी वजह से यहाँ पर माता के अदृश्य रूप की पूजा होती है। यहाँ आपको सिर्फ एक झूला ही नजर आएगा। भक्तगण इस मंदिर में आकर झूले की ही पूजा अर्चना करते हैं। इसके अलावा Prayagraj में बड़े हनुमान टेम्पल भी काफी प्रसिद्ध है। मंदिर मिट्टी के नीचे एक गड्ढे में है जिसमें भगवान हनुमान की लेटी हुई स्थिति में एक विशाल मूर्ति है। ये दुनिया का इकलौता भगवान हनुमान मंदिर है जिसकी मूर्ति लेटी हुई अवस्था में है। कहा जाता है कि लंका पर विजय प्राप्त करने के बाद जब राम जी और अन्य सभी लोग वापस आए थे तो हनुमान जी ने यहाँ पर रुककर विश्राम किया था। सावन के महीने में जब गंगा जी का जल स्तर बढ़ता है तो वो हनुमान जी की मूर्ति को छूने लगता है। ऐसा माना जाता है कि माता गंगा स्वयं हनुमान जी को स्नान कराने के लिए यहाँ पर आते हैं।
Allahabad Fort भी काफी फेमस है। इस किले का निर्माण मुगल राजा अकबर ने कराया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि किले का निर्माण पूरा होने में 45 सालों से भी ज्यादा समय लगा था। आज इस किले का थोड़ा सा भाग सैलानियों के लिए खोला गया है। इसके अलावा Prayagraj में आप ऑल सेंट्स कैथीड्रल भी देखने जा सकते हैं। इसका design British architect sir William Emerson ने तैयार किया था। ब्रिटिश और मुगल वास्तुकला की अनूठी झलक यहाँ देखने को मिलती है। इसे पत्थर का गिरजाघर भी कहा जाता है। खुसरो बाग में जहांगीर के पुत्र खुसरो को दफनाया गया था। असल में जब खुसरो ने जहांगीर का विरोध किया था तो जहांगीर ने अपने ही पुत्र को यहाँ पर दफन करने का आदेश दे दिया था। इनके अलावा आप सुजावन देवी टेम्पल, घंटाघर, मिंटो पार्क, रानी महल, समुद्र कूप जैसी जगह भी देखने के लिए जा सकते हैं। बता दें कि Prayagraj को यूनेस्को ने साल 2017 में intangible culture heritage of humanity का नाम दिया था। साथ ही आपको बता दें कि कुंभ मेले के दौरान मौनी अमावस्या के दिन Prayagraj की जनसंख्या 5 करोड़ से भी ज्यादा पहुंच जाती है, जिस वजह से एक दिन के लिए ये दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर बन जाता है। Prayagraj पहुंचने के लिए आप सड़क मार्ग, रेल मार्ग या हवाई मार्ग किसी भी माध्यम का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर 2 बस अड्डे हैं और कुल 8 रेलवे स्टेशन मौजूद हैं। भारत के सभी प्रमुख शहरों से Prayagraj तक की ट्रेन आपको मिल जाएगी। Prayagraj एयरपोर्ट एक डोमेस्टिक एयरपोर्ट है, जिससे आप फ्लाइट के माध्यम से भी इस ऐतिहासिक नगरी तक पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों, ये था भारत के सबसे पुराने शहरों में से एक Prayagraj. उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा ये एपिसोड जरूर पसंद आया होगा।
बहुत इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग सी वीडियो थी Prayagraj की। ये जो पूरा माहौल दिखाया गया, सिटी को दिखाया गया, मैंने तो बहुत इंजॉय किया है। आप क्या कहना चाहेंगे नवीद इस बारे में?
देखें, इंजॉय वाली बात तो वैसे ही है कि जब हम इंडियन सिटी को एक्सप्लोर करते हैं तो यकीनन बहुत ही Amazing Facts देखने को मिलते हैं। Prayagraj को आपके साथ देखने का जो मकसद था, जैसा कि as a Pakistani YouTuber verified reaction YouTube channel पर हम स्मार्ट सिटीज़ को एक्सप्लोर करते हैं, तो Prayagraj जो है एक smart city project का हिस्सा है। आज ये सिटी एक हिस्टोरिकल कल्चरल रिप्रेजेंटेटिव है पूरे हिंदुस्तान की, स्पेशली Uttar Pradesh की। लेकिन यहाँ पर Prayagraj का जो यानी कल्चरल हेरिटेज है, जिस तरह एक कौमी विरसा कह सकते हैं, सकाफती विरसा कह सकते हैं, Prayagraj जो है ना एक खूबसूरत विरासती यूँ समझे एक सिंबल है, एक निशानी है पूरे हिंदुस्तान के अंदर। लेकिन यहाँ पर जिस तरह प्राइम मिनिस्टर सिटी कहा गया है, the city of prime ministers, ठीक है, और बड़े बड़े नामवर शख्सियात यहाँ से उभरी हैं, ठीक है, नेहरू ख़ानदान पे ऑलरेडी एक म्यूज़ियम मौजूद है, ठीक है, सियासत को देख लें और हर लिहाज से एक हिस्टोरिकल और जो हिंदू कल्चर से ले सकाफत से लेकर जो खूबियाँ हैं वो यहाँ पर नज़र आ रही हैं। लेकिन जो यहाँ डिस्कस करने वाली बात यह है कि 2040 से लेकर 50 के दरमियान Prayagraj जो आज एक हिस्टोरिकल और ज़माने कदीम से या हिंदुस्तान का जो एक विरसा है, सकाफ़त है, उसको एक मॉडर्न शेप में पेश किया जाएगा। 2040 से 50 के दरमियान जब पूरे इंडिया के अंदर स्मार्ट सिटीज़ प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो रहे होंगे तो Prayagraj के अंदर भी, क्योंकि ये smart city project का हिस्सा है, तो ये सकाफ़ती विरसा स्मार्ट सिटी के अंदर परोकर पूरी दुनिया के सामने होगा। यकीनन दिलकश नज़ारों के साथ, एक बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ, एक बेहतरीन नई एनवायरनमेंट के साथ Prayagraj देखने को मिलेगा। लेकिन इस वक्त भी Prayagraj की जो खूबियां हैं और जो विजिटिंग प्लेस है, देखकर ना बाकी फील हुआ है कि आग, आप अगर जो जितने, बल्कि मैं ये कहना चाहूँगा वेरीफाइड रिएक्शन यूट्यूब चैनल पे Prayagraj के अंदर आप जितने भी दोस्त रह रहे हैं या इंडिया से हमें जो दोस्त भी देख रहे हैं, तो Prayagraj में रहने वाले को इधर उधर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। विजिटिंग प्लेस वहाँ पे बहुत अच्छी हैं। फूड की जिस तरह बात करें, मेरे मुंह में पानी आ रहा था, इतना प्यारा फूड जो है वहाँ पे मौजूद है, स्वीट से लेकर तमाम ओवरऑल जितनी भी डिश स्वीट्स आप मुझे तो देखिए ना, आ, सबसे पहली बात तो ये है कि हिंदुस्तान वैसे ही सकाफ़ती विरसों से माला माल मुल्क है, ठीक है ना, लेकिन Prayagraj को देखकर ना दिल बड़ा खुश हुआ है।
आपको स्वीट्स पसंद है ना? आप सबसे पहले
वाकई Prayagraj को देखकर ना बड़ा दिल खुश हुआ है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि हम पाकिस्तानी यूट्यूबर हैं तो पाकिस्तानी कपल हैं, पाकिस्तान के अंदर मुल्तान हो गया, ठीक है, और जितने भी कदीमी सिंध कम्युनिटी हो गई, कराची हो गया, ऐसी जो इलाके हैं, बहावलपुर हो गया, बहावलपुर हो गया, तो ये कदीमी शहर है, ठीक है, फैसलाबाद भी कदीमी शहर है।
हाँ, मुल्ता हमारे यहाँ मुल्तान में घंटा घर है, वीडियो में भी दिखाया गया। हाँ।
तो इन सब को जब हम इनकी आइडियोलॉजी को थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं Prayagraj ने टच किया है और Prayagraj को देखकर ना बहुत दिल खुश हुआ है हमारा।
और इस वीडियो से हमें एक बात ये भी पता चली है कि इलाहाबाद तो हमने सुना हुआ था आ, लेकिन अब पता चला है कि इसका नाम हाँ Prayagraj रखा गया है।
अल्लाह Prayagraj रखा गया है और पहले नाम भी प्रयाग था ना, तो मुगल बादशाह ने तब्दील किया था और फिर city of prime minister भी कहते हैं, ठीक है, संगम नगरी भी कहते हैं।
हाँ।
तो ओवरऑल इसको इतने नाम इसलिए हैं क्योंकि इसकी खूबियां बहुत हैं Prayagraj की, ठीक है।
हाँ, खूबियाँ बहुत हैं, ये बात है। उम्मीद करते हैं आज का हमारा रिएक्ट आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर कोई इख्तिलाफ़ राय रखते हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें।
ज़रूर बताया करें।
हमें सपोर्ट करने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।
गुड बाय।